Hello, welcome to my YouTube channel. मैं नंदिनी आपका राइट टू EDUCATION चैनल में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम क्लास एट का सब्जेक्ट साइंस चैप्टर टेन किशोरावस्था की ओर के बारे में जानेंगे। किशोरावस्था अर्थात क्या? बाल्यावस्था और युवावस्था के बीच की अवस्था को हम किशोरावस्था कहते हैं। पिछले अध्याय में आपने पढ़ा कि जंतु किस प्रकार जनन करते हैं। मानव एवं बहुत से अन्य जंतु एक निश्चित आयु तक पहुँचने के बाद ही जनन कर सकते हैं। मानव किसी निश्चित आयु के बाद ही क्यों जनन कर सकते हैं? इन प्रश्नों का उत्तर हम इस अध्याय में जानेंगे। इस अध्याय में आप मानव के शरीर में होने वाले उन परिवर्तनों के विषय में पढ़ेंगे जिनके उपरांत वह जनन हेतु सक्षम हो पाता है। और इस अध्याय में हम यह भी पढ़ेंगे कि हमारे शरीर में क्या परिवर्तन होते हैं और जिसके कारण हम जनन के सक्षम हो पाते हैं। अध्याय नौ में आप मानव जननांगों के विषय में पढ़ चुके हैं। इस अध्याय में हम उन हार्मोनों के विषय में चर्चा करेंगे जो शिशु में होने वाले उन परिवर्तनों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं जिनके कारण बच्चा बड़ा होकर वयस्क हो जाता है। और इस अध्याय में हम यह भी पढ़ेंगे कि हार्मोनों के कारण बच्चे परिवर्तनों के कारण कैसे बड़ा हो जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। किशोरावस्था एवं यौवनारंभ। बूझो अपना बारहवां जन्मदिन मना रहा था। मित्रों के चले जाने के पश्चात बूझो और पहेली अपने माता-पिता के साथ बातें करने लगे। पहेली एक कन्या विद्यालय में पढ़ती है। वह हंसने लगी। उसने टिप्पणी की कि बूझो के कई मित्र जिनसे वह एक वर्ष बाद मिली थी की लंबाई एकाएक कितनी बढ़ गई। पहेली बता रही है कि उसने बूझो के दोस्त से मिली थी एक वर्ष बाद और उनकी लंबाई एकाएक बहुत बढ़ गई थी। उनसे तो कुछ तो मूछें आने लगी जो कार्टून जैसे नजर आने लगे। और उसने कहा उनमें से कुछ के तो मूछें आ गई जो जोकर जैसे कार्टून जैसे लगने लगे। उसकी माँ ने समझाया कि लड़के बड़े हो गए हैं। वृद्धि जन्म के समय से ही होने लगती है, परंतु 10 या 11 वर्ष की आयु के बाद वृद्धि में एकाएक तीव्रता आती है और वृद्धि साफ दिखाई लगने लगती है। वृद्धि तो जन्म के समय से ही शुरू हो जाती है, लेकिन जब हम 10-11 साल में पहुँचते हैं तो हमारी वृद्धि एकाएक अचानक तेज़ी से बढ़ जाती है और वृद्धि साफ दिखाई देने लगती है। शरीर में होने वाले परिवर्तन वृद्धि प्रक्रिया का एक भाग है। यह इस बात का संकेत है कि अब आप बच्चे नहीं रहे, युवावस्था में कदम रख रहे हैं। अब हम आगे देखते हैं। शरीर में होने वाले इस परिवर्तन की अवधि कब तक रहती है, ऐसा ये पूछ रहा है। तो पहेली बताती है, जीवन का यह ऐसा अजीब काल है कि इसमें आप न तो बच्चे रहते हैं और न ही बड़े। मैं जिज्ञासु हूँ कि बाल्यकाल एवं युवावस्था के मध्य की इस अवधि का कोई विशेष नाम है। हाँ, कोई विशेष नाम है, उसका नाम है किशोरावस्था।
वृद्धि एक प्राकृतिक प्रक्रम है। जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, किशोरावस्था कहलाती है। तो किशोरावस्था किसे कहते हैं? वृद्धि का एक प्राकृतिक प्रक्रम है। जीवन काल की वह अवधि जिसमें हमारे शरीर में ऐसे परिवर्तन आते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, उसे हम किशोरावस्था कहते हैं। किशोरावस्था लगभग ग्यारह से ग्यारह वर्ष से प्रारंभ होकर अठारह या उन्नीस वर्ष की आयु तक रहती है। यह अवधि क्योंकि अंग्रेजी के टीन्स यानी थर्टीन से एटीन या नाइनटीन वर्ष की आयु तक होती है, इसलिए किशोरों को टीनेजर्स भी कहते हैं। लड़कियों में यह अवस्था लड़कों की अपेक्षा एक या दो वर्ष पहले ही आ जाती है। किशोरावस्था की अवधि व्यक्तियों में भिन्न भिन्न होती है। किशोरावस्था के दौरान मनुष्य के शरीर में अनेक परिवर्तन आते हैं। यह परिवर्तन यौवनारंभ का संकेत है। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन है लड़के एवं लड़कियों की जनन क्षमता का विकास। किशोर की जनन परिपक्वता के साथ ही यौवनारंभ समाप्त हो जाता है और जनन की परिपक्वता आती है, उसके साथ ही यौवनारंभ समाप्त हो जाता है। पहेली और बूचो को एहसास होता है कि लंबाई में एकाएक वृद्धि एवं लड़कों में हल्की दाढ़ी मूछों का आना किशोरावस्था के लक्षण हैं। वे यौवनारंभ में होने वाले अन्य परिवर्तनों के विषय में जानना चाहती है। तो यौवनारंभ में होने वाले अन्य परिवर्तन यह हम अगले वीडियो में देखेंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा।